जी हाँ नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का R.S News के एक और नई वीडियो में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आखिरकार जो आज भारत और वेस्टइंडीज के बीच में दूसरा टी मुकाबला खेला जा रहा है, उसी की लाइव अपडेट के बारे में। तो आप सभी भारत और वेस्टइंडीज के बीच में ये दूसरा टी मुकाबले की लाइव अपडेट को जानने के लिए बिल्कुल बने रहिएगा अंत तक इस वीडियो में। और वहीं दोस्तों, यहाँ पर हम आपको क्रिकेट जगत से जुड़ी जो काफ़ी कुछ बड़ी बड़ी खबरें निकल कर आ रही है उनके बारे में बताएँगे। जैसे कि जो दूसरी बड़ी खबर के बारे में हम बात करेंगे वो ये होगी कि आज जब दूसरे दिन भारतीय टीम मैदान पर उतरी तो Rohit Sharma ने कुछ ऐसा कर कर जीत लिया लाखों करोड़ों हिंदुस्तानियों का दिल। देखने के बाद वीडियो आप भी करोगे सलाम। तो दोस्तों, इस बड़ी खबर के बारे में भी जानेंगे और वहीं जो तीसरी बड़ी खबर के बारे में हम बात करेंगे वो ये होगी कि दूसरे टी मुकाबले से पहले भारतीय टीम को मिली बड़ी खुशखबरी। अचानक से BCCI ने किया ऐसा बड़ा ऐलान कि जानने के बाद पूरा भारत देश उठा खुश। तो दोस्तों, इस बड़ी खबर के बारे में भी जानेंगे। तो आप सभी इन तीनों ही खबरों को जानने के लिए बिल्कुल बने रहिएगा अंत तक इस वीडियो में। और वहीं दोस्तों, अगर आप भी चाहते हो कि भारतीय टीम दूसरा टी मुकाबला वेस्टइंडीज टीम के खिलाफ जीते तो आप अभी इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। और दोस्तों, आज के इस वीडियो का लाइक टारगेट हमने रखा है बस मात्र 500 लाइक्स का, तो आप अभी इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। और अगर आप भी हमारे चैनल R.S News पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल की घंटी को भी जरूर दबाइएगा, जिससे कि आपको क्रिकेट से जुड़ी तमाम जानकारियां और अपडेट सबसे पहले देखने के लिए मिलती रहे। तो चलिए अब आपका ज्यादा समय ना लेते हुए बात करते हैं इस पूरी खबर के बारे में। दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है कि वनडे सीरीज जीतने के बाद और फिर टी series के पहले मैच में विजयी शुरुआत करने के बाद भारतीय टीम शुक्रवार को Eden Gardens में दूसरे T20मैच में वेस्टइंडीज के खिलाफ जीतकर सीरीज पर कब्जा करने के लिए उतरी, जहां भारत ने पहला T20मैच छह विकेट से जीता और तीन मैचों की सीरीज में एक शून्य की बढ़त बना ली। तो वहीं इंग्लैंड को तीन दो से हराकर भारत पहुंची वेस्टइंडीज के लिए शुक्रवार का मैच करो या मरो का मुकाबला है, जहां पर केरन पोलार्ड की टीम को सीरीज को बराबर करने और दौरे पर अपनी पहली जीत दर्ज करने के लिए सामूहिक प्रयास की आवश्यकता होगी, वरना उन्हें खाली हाथ वापस घर लौटना होगा। तो वहीं दूसरी तरफ भारत बुधवार को रवि बिश्नोई के पहले अंतर्राष्ट्रीय मैच से खुश होगा। तो वहीं अपनी गुगली से रवि बिश्नोई ने एक ही ओवर में रोस्टन चेज और रोवमैन पॉवेल को आउट कर मैच का रुख बदल दिया था, जिसके लिए उन्हें प्लेयर ऑफ the match का पुरस्कार से भी नवाजा गया था। तो वहीं रवि बिश्नोई ने अपने चारों ओवरों में सत्रह रन देकर दो विकेट चटकाए, जहां भारत के लिए पहला टी जीतने का आधार तैयार किया गया। तो वहीं वर्ष के अंत में ऑस्ट्रेलिया में होने वाले टी विश्व कप से पहले रवि बिश्नोई का प्रदर्शन भारतीय टीम प्रबंधन को खुश करने वाला है, जहां भारतीय बल्लेबाजों के मोर्चे पर Rohit Sharma द्वारा बेहतर शुरुआत देने और और सूर्य कुमार यादव के लक्ष्य का पीछा करने के बावजूद भारत को उम्मीदें होंगी कि बल्लेबाजी क्रम में थोड़ा सुधार देखने को मिले। वहीं वेस्टइंडीज के लिए उसके शीर्ष क्रम के बल्लेबाजों को पहले मैच से बेहतर करने की ज़रूरत है। तो वहीं निकोलस पूरन ने तिरालीस गेंदों में इकसठ रनों की पारी खेली। इसके अलावा कप्तान कायरन पोलार्ड ने अंतिम ओवरों में कुछ चौके लगाए। हालाँकि वेस्टइंडीज को उम्मीद होगी कि वे बीच के ओवरों में और अधिक रन बनाए। हालाँकि वे इस बात से खुश होंगे कि उनके स्पिनर रोस्टन चेज, अकील हुसैन और फेबियन एलन ने एक सौ अट्ठावन रनों के लक्ष्य का पीछा करते हुए भारतीय बल्लेबाजों को परेशान करने में कामयाबी हासिल की। तो वहीं दोनों ही टीमों के बीच शुक्रवार को एक समान मुकाबला देखने को मिलेगा, जहाँ भारत के लिए एक जीत उनकी जीत के सिलसिले को आगे बढ़ाएगी, जबकि वेस्टइंडीज अपनी गलतियों को सुधारने और मेजबान टीम के विजयी रथ को रोकने का प्रयास करेगी। तो वहीं दोस्तों, अगर हम बात करें भारतीय टीम के बारे में, जो आप सभी को भारत की टीम दिखाई देगी, उसमें काफ़ी बड़े बड़े बदलाव होते हुए दिखाई देंगे। तो वहीं अगर स्क्वाड जाने भारत का तो जो स्क्वाड में खिलाड़ी आते हैं भारतीय टीम के, उसमें नाम निकल कर आता है ईशान किशन, Rohit Sharma, विराट कोहली सूर्य कुमार यादव, ऋषभ पंत, जो कि बतौर विकेट कीपर भी है टीम का हिस्सा। तो वहीं श्रेयस अय्यर, वेंकटेश अय्यर, दीपक चाहर, शार्दुल ठाकुर, हर्षल पटेल, मोहम्मद सिराज, युजवेंद्र चहल, भुवनेश्वर कुमार, कुलदीप यादव, दीपक हुडा, आवेश खान, ऋतुराज गायकवाड़ और रवि बिश्नोई। तो ऐसे में दोस्तों यही वो टीम है जो कि आप सभी को भारतीय दिखाई देने वाली है बीच मैदान पर। हालाँकि दोस्तों भारतीय टीम काफ़ी ज़्यादा मज़बूत है और ऐसे में अब हर किसी को उम्मीद होगी कि भारतीय टीम ज़रूर वेस्टइंडीज के खिलाफ दूसरा टी मुकाबला जीतेगी। हालाँकि दोस्तों दूसरा टी मुकाबला भारतीय टीम के लिए जीतना इतना आसान होने नहीं वाला है, क्योंकि यहाँ पर वेस्टइंडीज की टीम भी अब पूरी कोशिश करती हुई और तूफानी बल्लेबाजी करती हुई अब हम सभी को दिखाई देगी। हालाँकि दोस्तों उम्मीद तो यही है कि भारतीय टीम दूसरा टी मुकाबला भी जीतकर वेस्टइंडीज को बुरी तरह से इस टी series में भी हार दे। लेकिन दोस्तों अब आपकी क्या राय है भारतीय टीम के बारे में और आपको क्या लगता है क्या भारतीय टीम दूसरा T match West Indies के खिलाफ जीत पाएगी इस टीम के साथ या फिर नहीं? और आप भी इस पूरे ही स्क्वाड में से अपनी बेस्ट प्लेइंग इलेवन टीम दूसरे टी मैच के लिए नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम बात करते हैं अगली खबर के बारे में। जो अगली बड़ी खबर निकल कर आ रही है वो ये है।
दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है कि भारत और वेस्टइंडीज के बीच तीन मैचों की टी श्रृंखला जारी है, जहाँ इस तीन मैचों की टी series का पहला मुकाबला भारतीय टीम ने बड़ी ही आसानी से जीत लिया। तो और अब ऐसे में दूसरे टी मुकाबले में भारतीय टीम के खिलाड़ियों ने दमदार प्रदर्शन कर कर इस मुकाबले को भी जीता। दरअसल दोस्तों, हम आपको बताएँ कि इस मुकाबले में कप्तान Rohit Sharma ने एक बार फिर से टॉस जीता और टॉस जीतने के साथ ही उन्होंने गेंदबाजी करने का फैसला किया, जहाँ कोलकाता के ईडन गार्डन्स मैदान पर पहले गेंदबाजी करने वाली टीम को काफ़ी ज़्यादा मदद मिलती है। लेकिन यहाँ पर वेस्टइंडीज की टीम ने आज के इस मुकाबले में ताबड़तोड़ प्रदर्शन कर कर दिखाया। दरअसल दोस्तों वेस्टइंडीज की टीम ने 20 ओवर में ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करते हुए भारतीय टीम के खिलाफ एक सौ इकहत्तर रन बना डाले और भारतीय टीम को लक्ष्य दिया एक रनों के लिए। तो वहीं ब्रेंडन किंग ने आज के इस मुकाबले में चौंतीस गेंदों में बावन रनों की बेहतरीन पारी खेली, जैसे कि आप सब यहाँ पर स्कोर कार्ड में देख सकते हो। तो वहीं काइल मेयर्स ने सत्रह गेंदों में इकतीस रन बनाए और इसी के साथ वेस्टइंडीज की टीम की अच्छी शुरुआत इन दोनों ही खिलाड़ियों ने करवा दी थी। तो वहीं फिर मैदान पर बल्लेबाजी करने के लिए उतरे निकोलस पूरन, जहाँ पर विकेट कीपर बल्लेबाज निकोलस पूरन आज के इस मुकाबले में बस मात्र तीन गेंदों में पांच रन बनाकर ही आउट हुए और वेस्टइंडीज की टीम को ये तीसरा बड़ा झटका लगा। तो वहीं रोस्टन चेज ने आज के इस मुकाबले में ताबड़तोड़ प्रदर्शन करते हुए चालीस गेंदों में चवालीस रन ठोक डाले और वेस्टइंडीज की टीम के लक्ष्य को और भी ज्यादा बढ़ाया। तो वहीं दोस्तों फिर मैदान पर उतरे रोवमैन पॉवेल और अकील हुसैन, रनों का लक्ष्य भारतीय टीम के सामने रखा। और बाकी आप सब यहाँ पर देख सकते हो कि किसने कितने रन बनाए। और वहीं गेंदबाजी की बात करें तो गेंदबाजी में एक विकेट मिला भुवनेश्वर कुमार को, दो विकेट मिले हर्षल पटेल को और एक विकेट मिला रवि बिश्नोई को। हालांकि युजवेंद्र चहल और वेंकटेश अय्यर ने भी शानदार गेंदबाजी करी।
तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम बात करते हैं अगली खबर के बारे में। जो अगली बड़ी खबर निकल कर आ रही है वो ये है,
रखते हुए कप्तान Rohit Sharma किसी भी तरह की ढील नहीं चाहते। और इसी बीच हम आपको बता दें कि जो आप सभी को भारतीय टीम खेलती हुई नजर आएगी उसमें से ऐसा हो सकता है कि ऋषभ पंत को टीम से बाहर किया जाए और उनकी जगह पर ईशान किशन की विकेट कीपिंग करते हुए हम सभी को दिखाई दे सकते हैं, क्योंकि काफी पिछले समय से ऋषभ पंत ने अच्छी पारियां नहीं खेली है और और पहले टी ट्वेंटी मुकाबले में भी ऋषभ पंत ने निराशाजनक प्रदर्शन किया था। हालांकि आइए अब हम आपको बताते हैं कि आखिरकार कौन सी भारतीय प्लेइंग इलेवन टीम आप सभी को उतरती हुई दिखाई दे सकती है। तो दोस्तों जो गेंदबाज होंगे शामिल उसमें नाम निकल कर आता है हर्षल पटेल का, युजवेंद्र चहल, भुवनेश्वर कुमार, दीपक चाहर और रवि बिश्नोई का। तो वही बात करें मध्यम क्रम की तो मध्यम क्रम में तीसरे नंबर पर विराट कोहली, तो टॉप ऑर्डर में आप सभी को भारतीय टीम की तरफ से Rohit Sharma और ऋतुराज गायकवाड़ ओपनिंग करते हुए नजर आ सकते हैं। तो ऐसे में दोस्तों यही होगी भारतीय प्लेइंग इलेवन टीम जो कि आप सभी को दूसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में खेलती हुई नजर आएगी। बाकी अब आपकी क्या राय है भारतीय टीम के बारे में, आप अपनी कीमती राय और विचार हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा।
हमें उम्मीद है कि आपको दिखाई गई जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना, जिससे कि जो आगे की अपडेट होंगी वो आप सभी को सबसे पहले चैनल पर देखने के लिए मिलती रहे। तो मिलेंगे अगली एक और ऐसी जानकारी में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।